Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने कंप्यूटर या लैपटॉप की स्क्रीन को रिकॉर्ड कैसे करें। अगर आप गेमिंग करते हैं या आप अपने लैपटॉप में कुछ भी एक्टिविटी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं इसको रिकॉर्ड करके अपने सोशल मीडिया पर डालूं, यूट्यूब पर डालूं, तो मैं आपको एक बहुत ही कमाल के फ्री सॉफ्टवेयर के बारे में बताने वाला हूं जो कि बहुत ही छोटा सा है, हंड्रेड परसेंट फ्री है और आप बहुत ही आसानी से उससे अपने कंप्यूटर या लैपटॉप की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं वो कौन सा सॉफ्टवेयर है। तो दोस्तों इसके लिए आपको आना होगा अपने ब्राउज़र में। मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है, आप लोग इंटरनेट कनेक्ट करके रखिएगा। ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है screen rec, S C R double E N R E C, बस आपको इस इतना ही लिखना है। इसके बाद आपको एंटर कर देना है। जैसे आप स्क्रीन रैक सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले नंबर पर एक वेबसाइट दिखेगी स्क्रीन रैक डॉट कॉम करके, इसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप इस वेबसाइट में आएंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ही पेज पर किनारे में एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड फ्री, आपको बस इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसका सेटअप फाइल यहाँ डाउनलोड हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा है, तीन सौ बहत्तर के बी का। तो ये डाउनलोड हो चुका है। अब आपको जाना है अपने डाउनलोड्स में, तो डाउनलोड्स में आ जाइए। डाउनलोड्स में आने के बाद आपको क्या करना है, इस पर एक बार क्लिक करना है, फिर माउस का राइट बटन दबाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपसे परमिशन मांगेगा, आप यस कर दीजिएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, फिर आपको I agree पर क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पर क्लिक करना है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो आपका ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले ही एक बार इंस्टॉल किया था, लेकिन मैं दोबारा से इसको कर लेता हूँ। ये इंस्टॉल हो रहा है, तो जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है आपको इसको ऐसे रहने देना है। तो अब ये इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है। इंस्टॉल होने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको डबल क्लिक करके ओपन करना है। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो आपको आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से एक ऑप्शन दिखेगा। इसमें देखिए तीन चार ऑप्शन है। एक है कैमरे का, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एक है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का, दूसरा है फाइल्स का, जहाँ पर आपके सभी फाइल्स जाकर सेव होंगे। उसके बाद ऑप्शन है सेटिंग्स का। तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ टेक स्क्रीनशॉट पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको लेफ्ट वाला बटन दबाना है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है left click and drag to take screenshot. आपको अपने माउस का लेफ्ट वाला बटन दबा कर रखना है। फिर जितना आप इस कर्सर को खींचेंगे जहाँ तक, इस बीच में जितना भी पोर्शन आएगा आपके लैपटॉप स्क्रीन का, उतना ये स्क्रीनशॉट हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट हो गया है। इसको मैं अभी कट कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का। अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखा रहा है left click and drag to take screenshot और वीडियो रिकॉर्डिंग। आपको जितना स्क्रीन रिकॉर्ड करना है उतना पहले एरिया सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से मैं कोने से लेकर पूरा नीचे तक सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ओके, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर टाइमर चल रहा है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू हो चुका है और यहाँ पर अभी हमने माइक्रोफोन कनेक्ट नहीं किया है। ये जो बीच में आपको ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर देखिए इसका टाइमिंग भी दिखा रहा है। ये आप देख सकते हैं कितना सेकंड हुआ। यहाँ पर माइक्रोफोन दिखाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ये म्यूट है और वेब कैम आपने कनेक्ट किया है या नहीं ये भी यहाँ पर दिखा देगा। आप चाहें तो अपना वेब कैम भी लगा सकते हैं और इसको आप यहाँ से हटाकर किनारे भी कर सकते हैं। यहाँ से खींच कर लाइए, यहाँ किनारे कहीं पर कर दीजिए। ओके, अब ये छिप जाएगा। अब यहाँ पर आपके लैपटॉप की स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है। ओके, जितना आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है उतना आप कर लीजिए। इसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिख रहा है, ये ये जो रेड कलर से दिख रहा है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग रुक जाएगा, या फिर आप अपने कीबोर्ड में आल्ट प्लस एस बटन दबा दीजिए, तब भी ये रिकॉर्डिंग जो है वो स्टॉप हो जाएगा। रिकॉर्डिंग रुक जाने के बाद आपके सामने इस प्रकार से रिकॉर्डिंग आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक अनलिस्टेड का ऑप्शन आ रहा है, आप चाहें तो इस रिकॉर्डिंग का लिंक शेयर कर सकते हैं। इसको आप अपने डिवाइस में सेव कर सकते हैं। यहाँ देखिए डाउनलोड का बटन है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका फोल्डर आ जाएगा। अब इसको आप जहाँ पर भी सेव करना चाहते हैं वो फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से मैं वीडियोज़ वाले फोल्डर में रख लेता हूँ, यहाँ से सेव पर क्लिक कर देना है। अब ये जो रिकॉर्डिंग हुआ है वो हमारे फोल्डर में सेव हो गया है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है फाइल्स का। जैसे आप फाइल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग और स्क्रीनशॉट्स आ जाएंगे। जो भी आपने रिकॉर्ड वगैरह किया होगा स्क्रीन को, वो सब यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं सेटिंग्स में। यहाँ देखिए सेटिंग्स का ऑप्शन है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग में आ जाएंगे। अगर आप इसको फ्री में यूज़ करेंगे तो इसकी क्वालिटी थोड़ा कम रहेगी। अगर आप चाहें तो इसको एच डी में भी कर सकते हैं और इसके लिए आपको प्लान वगैरह लेना पड़ेगा। तो अभी आप फ्री में ही कीजिए। अगर आपको ये वाला सॉफ्टवेयर पसंद नहीं आता है तो एक और सॉफ्टवेयर है OBS स्टूडियो। अभी आप देख सकते हैं जिससे मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ, OBS स्टूडियो। इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, जाकर आप देख सकते हैं। ये 100% फ्री है, 4K में भी वीडियो को रिकॉर्ड करता है। तो अगर आपको जानना है कि OBS स्टूडियो कैसे हम यूज़ कर सकते हैं, इसे कैसे स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो इस पर मैंने वीडियो बनाया है, जाकर देख लीजिएगा। तो जो आपको पसंद हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।